तो स्टूरिंच शेर कैपिटल जानने से पहले देखलो इस यह कैपिटल हमारे टू वर्ट्स का कॉम्बिनेशन एक है शेर और एक है कैपिटल शेर का मतलब क्या होता है जब हम अपनी कंपनी की जो कैपिटल है उसको स्मॉल स्मॉल यूनिट्स में डिवाइड कर देते हैं तो उन एक सिंगल यूनिट को हम क्या बोलते हैं और शेर कैपिटल की मतलब क्या होता है कि जो शेर हमने पब्लिक में इश्यू करे थे और उन shares को issue करने के बार में जो हमने पैसे raise करे हैं जो money हमें मिला है उसको हम क्या बोलते हैं capital और share से हमें capital मिल रही है तो हमारी share capital होगे दिखे क्या लिखा है share capital is the sum total of monies raised by the company from private और public sources through the issue of shares मतलब हमारे जो shares issue करे गए हैं और जो money हमने raise करे हैं वो public और private दोनों sources से हो सकती है such capital is divided into certain units for a fixed amount is called shares ठीक है और हमारे जो अभी मैंने बताया था कि small units में divide कर रहा था उनको हम क्या बोलते हैं shares the person who holds such shares are called a shareholder और जो person हमारे shares को hold करते हैं मतलब खरीद लेते हैं shares को उनको हम क्या बोलेंगे उनको हम बोलेंगे shareholder thus the money is received by the company through the sale of shares are called the share capital in aggregate share capital मतलब in short हमारे जो shares को issue करने के बाद में जो capital हमारी company को receive होती है उसको हम बोलेंगे share capital अब अगर हम बात करें share capital कितने kinds की होती है तो share capital हमारी two types की होती है पहले है preference share capital और दूसरी है हमारे equity share capital ठीक है preference share capital क्या होती है देखो preference share capital का मतलब क्या होता है कि हमारे जो shares होते है या फिर जो shareholder होते है preference shareholder उनको क्या होता preference share मतलब first priority मिलती है उनका payment मिलनेगा मतलब अगर आपकी company को loss भी हो रहा है ना preference shareholders को अगर आपने prospectus में लिख दिया कि आपको profit मिलेगा तो फिर आपको सबसे पहला profit preference shareholders को ही मिलेगा इनके पास क्या होता है एक fixed amount रहता है कि आपको मिलेगा और एक fixed time भी रहता है मतलब जब और अगर हमारी company का winding up भी कराएंगे ना तो हमारी company के winding up के time पे भी सबसे पहला पैसा हम किसे देंगे हम preference shareholders को देंगे they are the members of the company अगर हम बात करें equity shareholders को तो equity shareholders हमारी company के owners होते हैं कौन होते हैं हमारी company के owners होते हैं इनको पहली priority नहीं होती है for example आपके घर में birthday party थी आपके friends है तो सबसे पहला जो आपका fast food है जो भी आप नाशता वगेरा कराओगे तो वह सबसे पहले priority किसको दोगे आपकी घर में जो guest आया है ना तो वह preference shareholders हो गए उनका एक fixed amount है भाई आपको इतना पैसा देंगे और अगर इनके company को wind up करे तो आपका पैसा देंगे sure है आपका पैसा save है मतलब risk कम है पर अगर हम बोले equity share तो भई अगर हमारे घर में पार्टी है तो हम पहले तो खाने नहीं लगेंगे जब बच जाएगा तो ले लेंगे नहीं बचेगा तो नहीं भी लेंगे वह होते हैं हमारे equity share shareholders are the owner of the company then उस सब्सक्राइब होता है और they have right to take part in the management of a company ठीक है so student if you want कि मैं आपको written notes पर प्रोवाइड करू तो आप में से comment section पूच सकते है thanks for watching do subscribe for more content stay tuned bye bye